अस्सलाम वालेकुम, welcome to Mehtab Garden. तो दोस्तों आज की वीडियो में Song of India Dracaena reflexa जिसको हम लोग कहते हैं, इस प्लांट की मैं कटिंग लगाने जा रहा हूँ। कि How To Propagate Dracaena Reflexa या SongOfIndiaFromCuttings। तो आप देखें, इसकी कटिंग काफ़ी आसान होता है लगाना। बड़े बड़ा सा मैं प्लांट है तो उसमें से मैं दो ये तीन कटिंग उतार लिया हूँ। ये आप देख सकते हैं, अच्छी हेल्दी कटिंग से। ये टिप की कटिंग नहीं है, ये टिप से नीचे वाला हिस्सा, निचला हिस्सा है दोस्तों। तो इसकी आसानी से कोई भी आपकी कटिंग लग जाती है। ये टिप की कटिंग है, इसको भी हम लगाएंगे एक ही गमले में तीन। दोस्तों आखिरी में आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊंगा कि कुछ दिन पहले मैं एक कटिंग लगाया था तो वो भी लग गया। इंडोर प्लांट में आता है दोस्तों, ये इंडोर प्लांट होता है और काफ़ी प्यारा ब्यूटीफुल सा प्लांट होता है। ये आप देख सकते हैं मेरे गार्डन के कुछ ब्यूटीफुल से प्लांट्स। ये एक जोरा फ्लावर, तो सेमी शेड में अगर ग्रीन शेड के नीचे रखते हैं तो काफ़ी प्यारा चलता है यह प्लांट। वरना सुबह के आधे घंटे के धूप मिल जाए इसको, बाकी शेडी प्लेस में अच्छी रोशनी मिले तो बहुत पसंद करता है ये रोशनी सायेदार जगह को। तो इसे कटिंग दोस्तों आप आसानी से आप सादी मिट्टी में लगाएं या गमले के पुरानी मिट्टी जो होती है उसमें लगा सकते हैं, आसानी से लग जाता है ये। लेकिन आपको सब्र करना पड़ेगा कम से कम एक महीना। ये गमले में मैं छोटे गमले में लिया हूँ, छः सात थे छः इंच गमला में मिट्टी ले लिया हूँ दोस्तों। सादी मिट्टी है, गमले की पुरानी मिट्टी, बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए। कोई इसमें मिट्टी में एक्स्ट्रा खाद या फर्टिलाइज़र आप नहीं मिलाएं तो बेहतर है, क्योंकि खाद फर्टिलाइज़र दोस्तों मिला देंगे तो कटिंग लगती नहीं है, कटिंग हमारे ख़राब हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। तकरीबन बीस से पच्चीस दिन में दोस्तों रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी इस प्लांट में जो मैं लगाने जा रहा हूँ।
छः इंच की, आठ इंच की, दस इंच की कटिंग आप आसानी से लगाएं इस प्लांट का, कोई मसला नहीं है, दिक्कत नहीं है। नीचे के आप कुछ पत्ते उतार दें, आठ दस पत्ते मैं उतार दिया हूँ। ये देखिए एक कटिंग लगा दिया हूँ। निचले पत्ते आप उतार लें लाजमी, क्योंकि ज़्यादा पत्ते होंगे तो कटिंग हमारा सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा दोस्तों। ये देखिए इतने सारे पत्ते मैं निकाला हूँ। चैनल पे नए होंगे तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको बहुत ही गार्डनिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलता रहता है। तकरीबन डेली मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। मिट्टी में तकरीबन दोस्तों ढाई से तीन इंच आपको दबाना है। और कटिंग लगाने के बाद आपको एक बात और बताऊँ, कटिंग से लगाने के बाद दोस्तों साए वाली जगह पे रखना आपको तकरीबन इसको बीस से पच्चीस दिन। यहाँ रोशनी तो मिले लेकिन धूप ना मिले इसको। ये लंबी कटिंग है, आठ से दस दस इंच की कटिंग है ये। तीनों कटिंग मैं दोस्तों एक ही गमले में लगा दिया हूँ। इसको साए वाली जगह पे रख दूँगा। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया को लगाना काफ़ी काफ़ी आसान है दोस्तों, कोई मसला नहीं है। ड्रेसिना के जितनी ड्रेसिना फैमिली के जितने भी प्लांट्स हैं आसानी से लग प्रोपेगेट हो जाता है ये। इसमें पानी डाल दें आप, इतनी पानी डालें कि मिट्टी भीग जाए बस, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। मिट्टी नीचे गमले के नीचे तक आसानी से भीग जाए। तो दोस्तों वीडियो पसंद करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। कुछ देर पहले से मैं ये कटिंग उतारा हुआ था तो थोड़े से मुरझा गए हैं, लेकिन अभी सेट हो जाएगा ये एक दो दिन में। और दो, दोस्तों अब ये हम देख देख सकते हैं ये रिज़ल्ट है मेरा। ये तकरीबन मैं एक महीना पहले लगाया था, एक महीने, एक से डेढ़ महीने, तो ये अच्छे से लग गया है। और ये एक दो दिन पत्ते भी निकाल लिया है। तो DracaenaReflexa के कटिंग आप आसानी से लगाएं, कोई मसला नहीं है। नर्सरी वाले भी इसी तरह प्लांट तैयार करते हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।